shivpal singh yadav के एक कदम ने सियासी चर्चाओं को तेज कर दिया है। हाल ही में शिवपाल सिंह यादव ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मुलाकात की थी। इसके बाद शिवपाल के BJP में जाने की चर्चाएं शुरू हो गई थी। अब शिवपाल सिंह ने ट्विटर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और पूर्व deputy CM doctor Dinesh Sharma को फॉलो किया है। इससे पहले शिवपाल सिंह यादव पीएम को ही फॉलो करते थे। शिवपाल सिंह यादव अब इन नेताओं को पर्सनली फॉलो कर रहे हैं। शिवपाल सिंह के इस कदम से एक बार फिर से राजनीति में चर्चाओं का दौर शुरू हो गया है। इससे पहले चर्चा थी कि शिवपाल यादव ने दिल्ली में गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की थी। उसके बाद शिवपाल सिंह यादव बुधवार को योगी आदित्यनाथ से मिले थे। शिवपाल सिंह यादव को akhilesh yadav ने सपा विधायक दल की बैठक में नहीं बुलाया था। इससे नाराज होकर शिवपाल पहले इटावा गए, उसके बाद दिल्ली चले गए। इसके बाद जब अखिलेश ने सहयोगी दलों की नेताओं की बैठक बुलाई तो उसमें शिवपाल नहीं गए, बल्कि उन्होंने दिल्ली जाकर mulayam singh yadav से मुलाकात की। सूत्र बताते हैं कि इटावा से दिल्ली जाने के दौरान शिवपाल ने पूर्व विधायक हरिओम यादव से भी मुलाकात की थी। हरिओम रिश्ते में उनके समधी हैं और सपा से नाता तोड़कर BJP में चले गए हैं। सियासी गलियारे में इस मुलाकात को भविष्य में होने वाले विधान परिषद और राज्यसभा चुनाव से भी जोड़कर देखा जा रहा है। फिलहाल इस हलचल के बीच BJP और सपा के नेता कुछ भी बोलने को तैयार नहीं हैं। वहीं भविष्य के फैसले पर शिवपाल ने कहा कि वक्त आने पर इसका खुलासा करेंगे। शिवपाल के इस रहस्यमयी बयान से सियासी हलके में चर्चा का दौर शुरू हो गया है। सपा के साथ गठबंधन करने के बाद शिवपाल को उम्मीद थी कि उनकी पार्टी के नेताओं को भी टिकट मिलेगा। उन्होंने करीब 25 नेताओं की सूची akhilesh yadav को सौंपी और ये भी कहा कि जो जिताऊ प्रत्याशी हों उन्हें टिकट दे दें, लेकिन सपा ने सिर्फ उन्हें ही टिकट दिया, जिसके बाद अब माना जा रहा है कि shivpal singh yadav लगातार BJP नेताओं के संपर्क में हैं और जल्द ही वो भी अपनी बहू अपर्णा यादव की तरह BJP का दामन थाम सकते हैं। Desk report, DK news.